हार्दिक, आज ये ट्विन टावर महज 9 सेकंड में तबाह हो जाएगा, क्या तैयारियां हैं, क्या तस्वीर है वहां की?
रुचि, मैं आपको तस्वीरें सबसे पहले दिखा दूं। यहां पर आप देख सकते हैं कि पुलिसकर्मी मौजूद हैं। आपको बता दें कि 550 से लेकर 560 सिविल पुलिसकर्मी यहां पर हैं। साथ ही ट्रैफिक के जवानों को तैनात किया गया है। तीन लेयर की बैरिकेडिंग की गई है। मैं अपने कैमरा पर्सन और वीडियो जर्नलिस्ट प्रमोद बिष्ट को कहूंगा कि एक बार उधर दिखा दें कि किस तरह से यहां पर बैरिकेडिंग की गई है। तीन लेयर की बैरिकेडिंग है। सबसे पहले जहां हम इस वक्त मौजूद हैं, ये जो सड़क आप देख रहे हैं, ये सिर्फ मीडिया कर्मियों के लिए है और पुलिस प्रशासन के लिए है। इसके बाद बैरिकेडिंग के बाद आप देख सकते हैं कि एक और बैरिकेडिंग की गई है, वहां पर आम जनता आ सकती है। तो तकरीबन आप कह सकते हैं कि एक किलोमीटर के एरिया में तो आपको आम जनता देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही ये जो सुपरटेक ट्विन टावर आप देख रहे हैं, 103 मीटर ऊंचा और एक दूसरा टावर है संतानवे मीटर ऊंचा। ये एपेक्स और सियान टावर दोपहर ढाई बजे जब डिमोलिश किया जाएगा तो इसका मलबा कहीं बिखर कर बाहर ना आए, इसलिए जियो फाइबर की क्लोथिंग की गई है। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो ग्रेविटी होती है वो बहुत तेजी से इस मलबे को नीचे खींचेगी। तो क्या होगा, जब भी मलबा नीचे गिरेगा तो वो जमीन से टकराकर ऊपर उछलेगा। उसे रोकने के लिए गीली मिट्टी नीचे बिछाई गई है, क्योंकि गीली मिट्टी आपको पता होगा कि Haryana Punjab में जब पहलवान होते हैं वो गीली मिट्टी पर ही अपनी प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि गीली मिट्टी जो है वो काफी शॉक एब्जॉर्बिंग होती है। तो वो शॉक एब्जॉर्बर का काम जो है वो ये गीली मिट्टी करने वाली है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि एक कंटेनर तैयार किया गया है इस बिल्डिंग के आसपास, जिसकी हाइट होगी 10 से 12 मीटर। उसका काम ये होगा कि जो मलबा बिखर कर बाहर आ सकता होगा, वैसे तो तकनीकी विशेषज्ञों की कोशिश यही रही, एडिफिस कंपनी की कोशिश यही रही कि इसे स्ट्रेट लाइन में सीधे गिराया जाए। विस्फोट मात्र 9 सेकंड के भीतर होंगे, हर मिली सेकंड में एक विस्फोट होगा। तकरीबन 9400 से ज्यादा छेद किए गए हैं, 3700 किलोग्राम विस्फोटक है और जब एक साथ ये विस्फोट होंगे महज 9 सेकंड के भीतर ये इमारत भरभरा कर नीचे गिर जाएगी। आपको बता दें कि इमारत से महज 9 मीटर की दूरी पर आपको एमरल्ड कोर्ट सोसाइटी नजर आ रही होगी और इसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड में आपको एटीएस विलेज सोसाइटी नजर आ रही है। एटीएस विलेज के तीन टावर्स पर सफेद कलर के पर्दे आपको दिख रहे हैं, जबकि एमरल्ड कोर्ट सोसाइटी के चार टावर्स पे सफेद पर्दे लगाए गए हैं, क्योंकि तकरीबन 30 मीटर तक कहा जा रहा है कि इसके वाइब्रेशन होंगे, मलबा बाहर आ सकता है, तो उसका ध्यान कैसे रखा जाए, तो ये पर्दे लगा दिए गए हैं, जियो फाइबर क्लोथिंग की गई है। अगर बाय द चांस कोई स्ट्रक्चरल डैमेज हो जाता है, कोई ढांचागत नुकसान हो जाता है किसी के घर में, अगर मान लीजिए कि टेलीविजन स्क्रीन है, लोगों के घर में एलईडी स्क्रीन होती है, वो गिर जाए, कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान टूट जाए, घर के शीशे दरवाजों में दरार आ।
में दरार आता है, ऐसे में एडिफिस कंपनी ने 100 करोड़ रुपए का इंश्योरेंस किया है। इसी इंश्योरेंस में क्लेम किया जाएगा, अगर किसी को कोई नुकसान होता है तो उसकी भरपाई की जाएगी। साथ ही जो लोगों के घर में गैस पाइपलाइन है वो महज सड़क से तीन मीटर नीचे है, तो कहीं गैस पाइपलाइन तक विस्फोटक न पहुंच जाए इसके लिए स्टील की दो प्लेट्स लगाई गई हैं। साथ ही साथ इस पर भी एडिफिस कंपनी ने ढाई करोड़ रुपए का इंश्योरेंस किया है कि अगर गैस पाइपलाइन को कोई नुकसान होता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि विस्फोटक है और एलपीजी, तो दोनों ही कॉम्बिनेशन इतने खतरनाक है कि हादसा हो सकता है, इसलिए स्टील की प्लेटिंग की गई है, दो प्लेट्स लगाई।
जी जी जी।
पुलिस प्रशासन ने ये जो पट्टी है पूरी, ये जो पूरी सड़क है, ये सिर्फ और सिर्फ पुलिस वालों के लिए और मीडिया आरक्षित की है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ सिर्फ मीडिया कर्मी और पुलिसकर्मी ही आपको नजर आएंगे। साथ ही धर्मराज, एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात है कि जब आप नोएडा ही नहीं देश भर के किसी भी प्रोजेक्ट को ले लीजिए, जब निर्माण कार्य शुरू होता है तो हमारा घर बनने में भी कम से कम एक साल डेढ़ साल लगता है, और इस तरह के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जब बनने होते हैं तो इनमें तो सालों लग जाते हैं, आठ आठ नौ नौ दस दस साल लग जाते हैं। लेकिन जब 2012 में इस 14 मंजिला इमारत को लेकर आरडब्ल्यूए के अध्यक्ष और इस सोसाइटी में रहने वाले लोग, यानी कि सुपरटेक एमरल्ड कोर्ट सोसाइटी के लोग जब कोर्ट पहुंचे, इलाहाबाद कोर्ट, तो सुपरटेक इतना घबराया और इतना बौखलाया कि सुपरटेक ने मात्र डेढ़ साल के भीतर 2012 से लेकर 2014 के बीच में इसे बत्तीस मंजिला इमारत बनाकर खड़ा कर दिया। यानी कि कई प्रोजेक्ट्स में जहां देरी हो जाती है, वहीं डेढ़ साल में इसको बत्तीस मंजिला इमारत को बनाकर खड़ा कर दिया गया। कोई देरी नहीं हुई, जल्दबाजी में दिन रात काम करके इसे खड़ा किया गया। जब उन्हें लगने लगा कि अब हम फंस गए हैं, अब नोएडा प्राधिकरण के वो भ्रष्टाचारी अधिकारी भी इनको नहीं बचा पाएंगे जो इनके लगातार तीन बार नक्शे पास करते आए थे, तब इन्होंने सोचा कि अब पैंतीस पैंतालीस मंजिला इमारत बनाने की बजाय हमें बत्तीस मंजिल पर आकर रुक जाना चाहिए। लेकिन बावजूद इसके 27 अगस्त तक वो इसी उम्मीद में थे कि अब सुपरटेक का ये ट्विन टावर नहीं गिरेगा, शायद कुछ ऐसा होगा जो इन्हें गिरने से रोक लेगा, इसे किसी और चीज में तब्दील कर दिया जाएगा, कोर्ट इसे अस्पताल बना सकता था, कुछ भी बना सकता था। लेकिन एक संदेश जाना पूरे देश में बहुत ज्यादा जरूरी है कि अगर आप भ्रष्टाचार करते हैं, अगर आप नोएडा प्राधिकरण के उन अधिकारियों को देखें जिन्होंने कि नक्शा पास किया एक चाइल्ड पार्क पर इस बत्तीस मंजिला इमारत को बनाने का, तो इस तरह के भ्रष्टाचार चाहिए कि ऐसे करके अपनी झोपड़ी भी खड़ी नहीं कर सकता इस देश में। आप भ्रष्टाचार करेंगे, अगर आप इस तरह से कुछ भी इमारत बनाकर तैयार करेंगे, नियमों की अनदेखी करेंगे, तो उसका अंजाम कुछ ऐसा ही होगा जैसा कि सुपरटेक ट्विन टावर का आज दोपहर ढाई बजे होने वाला है।
ਸੋ ਅੱਜ ਟਵਿਨ ਟਾਵਰ ਮਹਿਜ਼ 9 ਘੰਟ 9 ਸਕਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਬਖਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਜਾਓਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਏਗੀ। ਇਹੀ ਅੱਜ ਹਾਲ ਟਵਿਨ ਟਾਵਰ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਯਮਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਟਾਵਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। 32 ਮੰਜ਼ਲਾ ਇਹ ਟਾਵਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਯਮਾਂ ਦੀ ਤਮਾਮ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਉਲੰਘਣਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਤੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੇ 8-9 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਇਸ ਟਾਵਰ ਨੂੰ ਢਾਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਤੇ ਅੱਜ ਐਡੀਫਿਸ ਕੰਪਨੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਢਾਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਟਵਿਨ ਟਾਵਰ ਨੂੰ ਮਹਿਜ਼ 9 ਸਕਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਦਾਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਟਾਵਰ ਨੂੰ ਢਾਉਣ ਦੇ ਲਈ 3700 ਕਿਲੋ ਬਾਰੂਦ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਇਮਾਰਤ ਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਬਾਰੂਦ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਵਰਤੋਂ ਵਿੱਚ ਲਿਆਇਆ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਤਮਾਮ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਆਸ-ਪਾਸ ਦਾ 2 ਤੋਂ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਏਰੀਆ ਖਾਲੀ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਖਾਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪੰਨੀਆਂ ਤੇ ਲਿਫਾਫਿਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਧੂਲ ਮਿੱਟੀ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਿਹਤ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਤਮਾਮ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਸਹੀ ਠੀਕ 2:30 ਵਜੇ ਅੱਜ ਟਵਿਨ ਟਾਵਰ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਇੱਕ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਕਿ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਦੋਵੇਂ ਟਾਵਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਲਾਸਟ ਦੌਰਾਨ ਕਈ ਕੰਪਨ ਪੈਦਾ ਹੋਣਗੇ, ਕਈ ਕੰਬਾਹਟ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਤਮਾਮ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕੰਬਾਹਟ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਨਾਲ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ।